एलो बच्चो स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल आरेंजी के हब में आज हम देखने वाले हैं एड़केट अब्यास पुस्तिका अंग्रेजी कक्षा 5 का संपून हल तो आएए अपन लेसन बन प्रेयर के कोश्चन अंसर हल करते हैं पर हां यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्क्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेला आइकन को दवाना ना भूलें जिससे मेरे आने वाले सारे वीडियो के नौटिफिकेशन आप तक पहुचेंगे तो देखिए पिस नमबर एक जानी साही विकल्प चुनकर लिखना है चू का आणसर आप लिखेंगे एवरीधिंग फिस नमबर दो नेट्स नोई स्पीच वाट्स इच प्रेयर और बटरफ्लाइ इसमें से कौन सा सही आंसर बच्चों सी प्रेयर प्रेयर नेट्स नोई स्पीच वेरी शॉर्ट आंसर टाइब कुस्चिन अंसर दा प्रण वालें को बड इसका अंसर आप लिखेंगे बड आंसर पूस्टन नमबर चार पार्ट इस दा कलर ओप दा ग्रास इसका अंसर लिखिया आप ग्रीन question number five write the rhyming word for tree tree का rhyming word क्या होगा free question six write the opposite for the word mother mother ka opposite क्या होदा है बचो father short answer type question answer the following question in one-two sentence एक दू संटेंस में अपनको आंसर देना है. Question 7. What has God given us to read? इसका answer लिखिये. Book as given by God. Question 8. How do words and butterfly? Butterfly fly. Answer में लिखिया. Words and butterfly fly by their wings. Question 9. Circle the word on and right. इसका है pencil, water, razor, book. इसमें से क्या है? इसका order number water. दूसरा है brother, mother, dancer, father. इसमें है dancer. Question 10. Write any three things given by God. लिखिया. Food, books, clothes. अब long answer type question. नीचे दिये गए चित्र को देखकर. प्रश्णों के उत्तर अपन को तीन से पांच बाक्यों में लिखना है. Write for sentence about the given picture on and done for you. प्रश्णों के उत्तर अपन को तीन से पांच बाक्यों में लिखना है. sequence मतलब अपन को क्रम से जमाना है इनको. तो मैंने यहां पर जमा दिये. आप इनको ऐसा का ऐसा लिख सकते हैं. ठीके बच्चों. आपका यह बाट एक पूरा हो गया है. वीडियो अच्छी लगी हो. तो चैनल को लाइक जरूर कीजिए और सब्क्राइब भी कीजिए.